प्रभुराम ने ये बाते तब कही थी जब लंगा पर विजे प्राप्त करने के बाद तिनेता यूग में आयोद्या लोटे थे और आयोद्या वासियों ने दीब माला जला कर उनका स्वागत किया था कुछ ऐसा ही नजा रहा है इन दिनों आयोद्या की गलियां आयोद्या की सड़कों पर देखने को मिल लहा है हम इस समय घरम पत पर यानि लता मंगेश कर चौक पर यहां की सड़के आप देखे कैसे अत्याधोनिक लाइटों से गुंजाय मान इतना ही नहीं प्रभुराम की न प्रदेश की योगी सरकार शभी तयारी पूरी कल्वी घाटों पर वालंटियर दीब 28 लाग लगा चुके हैं अब गल एक बार चिर उर्यविश्व की निगाहे धर्म नगरी आयोद्या पर तिकी रहेंगी लेकिन इस समय आयोद्या वासी भी दीप उस्थल पर जाकर और आ कर रहे हैं हमारे साथ कुछ लोग भी मौजूद है उन्हीं से बातचीत करते हैं यह त्रेता यूगी ना युद्ध्या कैसी लग रही आपको बहुत अच्छा आपने कभी कल्पना की थी तो कल्पना क्या लोग सोच में कैसा लग रहा है 25 लाग दीपकल जलाए जाएंगे आप इस देख रहे हैं कैसी देख रहे हैं आप अच्छा कल्पना की थी कभी कि इस तरह त्रेता युद्ध योगी जी के लिए क्या कहेंगे बहुत भण्यवासां क्ल़ को भी तरॅ कर में आहीं पहले ऐभी तो पहले कि अच्छा है बहुत अच्छा बऌत होगे पहले के मताविक अच्छा तो इस बार दिपाओली में यहीं मानाने क्वाल जी वेक्व भर्या जोग्ला मुठ टो है कं जूगां जसी जदक कि अब को दीखरा कि पुरी नग्री जीसा की तरह ठत तो नहीं लेक्मी इसको देह रहे हैं पेлов तो नहीं पता है ना लुक्ष माता जी कहां से आई हैं कैसा लग रहा है जब से मुखमंत्री अधितनात उत्तर प्रदेश की मुखमंत्री बने तब से आयोध्या में हजारों करोनों रुपए की ओजनाये तो चल रही है साथ ही यह आध्मा दिपुस्टो है जिसे भव बनाया जा रहा है अच्छा माता जी राम मंदिर बन गया है अब कैसे देख रही है राम मंदिर भी बन गया दिपावली भी ना इसके साथ अध्या को विकास हो रहा है लोगों को भोथगार मिंगा है और के चटी अश्टमुपमंदरी जीन में लोगों मिला है कैसे कैसी लग रहे हैं कभी कर्पना की आपने हैं यहां रहती है हर वार आपको यहां से जादा पैसाइं गपार क्या खास दरा आपको बहुत अच्छा लग रहा है सब्सक्राइब करता नजर आ रहा है कि आयोध्या कल्यूंग में त्रेटा यूग की तरह नजर भी आ रही है आयोध्या से न्यूज 18 के लिए सर्वेश सर्वास्तर झाल